हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा 7 गणित की प्रश्नावली 13.3 में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 13.3 को। तो आइए प्रश्न संख्या 1 से शुरू करते हैं। निम्नलिखित संख्याओं को प्रसारित रूप में लिखिए। यहाँ पर हमें संख्याएं दी हुई हैं, उनको हमें प्रसारित रूप में लिखना है। प्रसारित यानी को प्रसार करके उनको टुकड़ों में लिखना है, उनको बड़ा करके लिखना है। तो कैसे देखिए, पहली संख्या है हमारे पास 2,79,400। इसको हम पहले लिख लेते हैं शब्दों में, तो इसको हम लिख लेंगे 2,79,404। अब बच्चों इसको हमें प्रसार रूप में लिखना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो पहला अंक हमारे पास इधर शुरू करते हैं हम, 2 है। अब 2 के आगे यहाँ पर 1 2 3 4 5, 5 अंक हैं, तो क्या लग जाएंगी 5 0। फिर जमा अगला अंक हमारे पास है 7, 7 के आगे अंक है 4, 1 2 3 4 0 प्लस फिर हमारे पास है 9, 9 के आगे अंक पड़े हैं 3, 9 के आगे अंक हैं 3, 3 0 जमा फिर है 4, 4 के आगे अंक हैं 2, 2 0, फिर हमारे पास है 0। अब 0 के आगे एक अंक है तो 1 0 जमा फिर हमारे पास अंतिम अक्षर है 4, फिर हमारे पास जो अंतिम संख्या है वो है 4। अब 4 के आगे कोई अंक नहीं है तो 4 को हम 4 लिखेंगे। अब बच्चों 2 लाख हमारे पास, ये 2 लाख को हम लिख सकते हैं 2 गुणा 10 की घात 1 2 3 4 5, 5 0 है तो उसकी घात 5 जमा 7, 7 के आगे 0 है 1 2 3 4, तो गुणा 10 की घात 4 जमा 9 के आगे 0 है 3 तो 10 की घात 3 जमा 400, 4 के आगे 2 0 है, 4 गुणा 10 की घात 2 जमा फिर हमारे पास है 0, 0 के आगे 0 ही पड़ा है तो इसको हम लिखेंगे 10 की घात 1, 10 की घात 1 जमा फिर 4 है, 4 के आगे कोई अंक नहीं है, 4 के साथ में क्या है सिर्फ 1 है, 4 के साथ में यहाँ पर क्या है 1, तो हम 1 को लिख लेंगे 10 की घात में 10 की घात 0। क्यों? क्योंकि बच्चों किसी भी संख्या की घात 0 हमेशा क्या होता है, एक। तो हमने चार के साथ जो एक था, एक को लिख लिया हमने दस की घात में, दस की घात ज़ीरो। अब यहाँ पर देखिए, ज़ीरो को मैंने लिखा है दस की घात एक। बच्चों, दस की घात एक का मान दस होता है, लेकिन जब उसको गुणा करेंगे ज़ीरो से तो ये पूरा मान हमारे पास क्या आ जाएगा, ज़ीरो ही आएगा। हमने इसको इसलिए लिखा है क्योंकि हमारे पास इसको हमें लिखना था दस की घात में, तो मैंने ज़ीरो को लिख लिया ज़ीरो गुणा दस की घात एक। किसी भी संख्या की ज़ीरो के साथ गुणा हमेशा क्या होती है, ज़ीरो। इसको मैंने इस तरह से लिख लिया है, यही इसका क्या हो जाएगा, प्रसारित रूप। अगली संख्या हमारे पास है तीस लाख छः हज़ार एक सौ चौरानवे। इसको हमने इसी प्रकार दस की घात में लिखना है। तो सबसे पहले हमारे पास है, टुकड़े कर लेते हैं इसके। तीन के आगे एक दो तीन चार पाँच छः, तीन के आगे हम लगा दी छः ज़ीरो, फिर जमा, फिर हमारे पास है ज़ीरो, ज़ीरो के आगे कितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो ज़ीरो के आगे पाँच ज़ीरो हमने लगा दी। फिर आगे ज़ीरो हमारे पास, उसके आगे अंक हैं चार, तो चार ज़ीरो लगा दी। फिर हमारे पास है छः, छः के आगे अंक हैं तीन, एक दो तीन, तो तीन ज़ीरो जमा एक, एक के आगे अंक है दो, दो ज़ीरो, फिर नौ, नौ के आगे अंक है एक, एक ज़ीरो, और अंतिम लास्ट है हमारे पास चार, चार के आगे कुछ नहीं है, चार को हम लिख सकते हैं चार गुणा एक। इस तरह हम इसको लिख लेंगे इसके स्थान के आधार पर। आपने बच्चों छोटी कक्षा में पढ़ा होगा स्थानीय मान के बारे में, तो इस सवाल के अंदर देखिए, संख्या के अंदर देखें तो तीन का स्थानीय मान क्या होगा, जिस स्थान के ऊपर तीन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवें स्थान पर है, तो यहाँ पर तीन के बाद अंक हैं छः, तो तीन के आगे छः जीरो लग जाएंगी। इसी प्रकार इस जीरो का स्थानीय मान ये होगा, इस जीरो का स्थानीय मान ये होगा, छः का स्थानीय मान होगा यहाँ पर छः हज़ार, एक का स्थानीय मान सौ, नौ का स्थानीय मान नब्बे और चार का स्थानीय मान चार होगा। तो ये आपने छोटी कक्षा में पढ़ा भी होगा। तो इसको हमने इस प्रकार से संख्याओं में तोड़ लिया है। अब इसको घातांक के रूप में लिखेंगे, ये हो जाएगा हमारे पास तीन गुणा, यहाँ पर हमारे पास जीरो है छः, तो दस की घात छः जमा जीरो गुणा, अब यहाँ पर हमारे पास पाँच जीरो, तो दस गुणा दस की घात पाँच जमा जीरो गुणा दस की घात चार जमा छः गुणा तीन जीरो दस की घात तीन जमा एक गुणा दस की घात दो जमा नौ, नौ के आगे एक जीरो है, दस की घात एक जमा चार, अब चार के आगे है एक, एक को हम लिख सकते हैं दस की घात में दस की घात ज़ीरो, क्यों? क्योंकि किसी भी संख्या की घात ज़ीरो क्या होता है, एक। तो इसको हम लिख देंगे चार गुणा दस की घात जीरो। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। थर्ड पार्ट है इसका, ये हमारे पास हो जाएगा अट्ठाईस लाख छः हज़ार एक सौ छियानवे। तो यहाँ पर दो को लिख सकते हैं हम, दो के आगे कितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी दो का स्थानीय मान हो जाएगा ये, जितने अंक हैं उतनी क्या लग जाएंगी ज़ीरो। फिर आठ, आठ को लिखेंगे, आठ के आगे अंक है हमारे पास पाँच, तो पाँच ज़ीरो, आठ का स्थानीय मान ये हो जाएगा। फिर है ज़ीरो, ज़ीरो के आगे चार अंक हैं, चार ज़ीरो आ जाएंगी। फिर छः, छः के आगे तीन अंक हैं तो तीन ज़ीरो, एक के आगे दो ज़ीरो, और फिर नौ के आगे एक ज़ीरो, और लास्ट में छः, छः को लिख देंगे हम छः गुणा एक। इसको घातांक के रूप में लिखेंगे दो गुणा दस की घात छः, छः जीरो दस की घात छः हो जाएगा, जमा आठ गुणा यहाँ पर जीरो है पाँच, तो दस की घात पाँच हो जाएगा। फिर जमा जीरो के आगे है चार जीरो, तो जीरो गुणा दस की घात चार, ये छः गुणा दस की घात तीन, क्योंकि तीन जीरो हैं, एक गुणा दस के आगे, सॉरी एक के आगे दो जीरो हैं तो दस की घात दो, फिर नौ गुणा एक जीरो है दस की घात एक, जमा छः गुणा, अब यहाँ पर एक को हम लिख देंगे दस की घात जीरो, क्योंकि किसी भी संख्या की घात जीरो क्या होता है एक, तो हमें सबको लिखना है दस की घात में, ये दस की घात क्या हो जाएगा जीरो, ये इसका आंसर होगा। चौथा भाग है एक लाख बीस हज़ार सात सौ उन्नीस। यहाँ पर एक का स्थानीय मान हो जाएगा, एक के आगे है पाँच अंक, तो पाँच जीरो जमा दो, दो का स्थानीय मान हो जाएगा, दो के आगे अंक है चार, तो चार जीरो जमा जीरो, जीरो के आगे तीन अंक हैं तीन जीरो, फिर सात के आगे दो अंक हैं दो जीरो, एक के आगे एक अंक है एक जीरो, अंत में नौ, नौ के आगे कुछ नहीं तो नौ गुणा में एक, नौ को लिख सकते हैं हम नौ गुणा एक। अब इसको लिखें घातांक के रूप में, तो एक गुणा जीरो है पाँच, दस की घात पाँच जमा दो के आगे जीरो है चार, दस की घात चार जमा जीरो के आगे तीन जीरो, दस की घात तीन, सात गुणा में दस की घात दो, फिर है दस, दस की घात एक, दस को लिख सकते हैं हम दस की घात एक जमा नौ गुणा दस की घात एक को लिखेंगे दस की घात जीरो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप लिखना चाहो तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम एक गुणा दस की घात एक, यहाँ साथ में हम एक लिख सकते हैं एक गुणा दस की घात एक, तो वही आएगा हमारे पास दस ही आएगा।
अगला पार्ट है इसका बीस हज़ार अड़सठ, तो इसको हम लिखेंगे दो के आगे हैं चार अंक जीरो, तो सॉरी चार अंक तो चार जीरो, दो का स्थानीय मान ये हो जाएगा, फिर जमा इस जीरो का स्थानीय मान, इसके आगे तीन अंक हैं तीन जीरो, फिर अगली जीरो के आगे दो अंक हैं दो जीरो, छः के आगे एक अंक है तो एक जीरो, और फिर आठ के आगे कुछ नहीं है तो आठ को लिखेंगे आठ गुणा एक, इसका घातांकीय रूप हो जाएगा दो गुणा चार जीरो दस की घात चार जमा जीरो के आगे तीन जीरो है दस की घात तीन, यहाँ पे जीरो के आगे दो जीरो है तो दस की घात दो जमा छः के आगे एक जीरो तो दस की घात एक जमा आठ गुणा एक को लिखेंगे दस की घात जीरो। तो ये इसका घातांकीय रूप या प्रसारित रूप हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर आपने थोड़ा सा ध्यान ये रखना है कि प्रत्येक संख्या को पहले हम शब्दों में लिख लेंगे, उसके बाद प्रत्येक अंक का स्थानीय मान लिखेंगे और फिर उसको घातांक के रूप में लिखना है। जिस अंक के आगे जितनी जीरो हैं उतनी ही दस की घात हो जाएगी। प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित प्रसारित रूपों में से प्रत्येक के लिए संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर बच्चों हमें प्रसारित रूप दे रखा है, उसके लिए हमें संख्या लिखनी है, यानी पहले सवाल का बिल्कुल विपरीत है। पहले सवाल में संख्या दी गई थी, प्रसारित रूप में लिखना था, यहाँ पर प्रसारित रूप दे रखा है, संख्या लिखनी है। तो इसका फर्स्ट पार्ट ए पार्ट है आठ गुणा दस की घात चार जमा छः गुणा दस की घात तीन जमा जीरो गुणा दस की घात दो जमा चार गुणा दस की घात एक जमा पाँच गुणा दस की घात जीरो। इसको हमें संख्या के रूप में लिखना है। तो बच्चों पहले क्या करेंगे, हम इसको हल करते हैं। आठ गुणा दस की घात चार का मतलब है दस की गुणा दस से चार बार, तो ये हमारे पास आ जाएगा दस गुणा दस, चार बार गुणा करेंगे इसकी। फिर हमारे पास है जमा छः गुणा दस की घात तीन, यानी दस की गुणा दस से तीन बार। फिर हमारे पास है ज़ीरो गुणा दस की घात दो, दस की गुणा दस से दो बार। फिर है चार गुणा दस की घात एक, यानी कि दस की गुणा दस से एक बार ही, जमा पाँच गुणा दस की घात जीरो, दस की घात जीरो हमारे पास होता है एक, किसी भी संख्या की घात जीरो एक होता है। इसको आगे हल करेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा आठ गुणा दस की गुणा चार बार करेंगे, हमारे पास आएगा दस हज़ार।
चार जीरो चार जीरो लग जाएंगी, जमा छः गुणा दस की गुणा दस से तीन बार है तो छः गुणा ये हो जाएगा एक हज़ार, तीन जीरो लग जाएंगी दस एक के आगे, जमा जीरो गुणा दस गुणा दस, दस गुणा दस यानी कि सौ, दस एक के आगे दो जीरो, जमा चार गुणा दस, इसको ऐसे कैसा लिखेंगे, जमा पाँच गुणा एक हो जाएगा पाँच। इसको हल करेंगे, ये हमारे पास आएगा अस्सी हज़ार जमा छः गुणा हज़ार छः हज़ार जमा जीरो गुणा सौ जीरो जमा चार गुणा दस चालीस जमा पाँच, क्योंकि जीरो को गुणा करें किसी भी संख्या से तो हमेशा जीरो ही आता है। अब इसको जोड़ेंगे हम, इन संख्याओं को जोड़ेंगे, अस्सी हज़ार को, छः हज़ार को, चालीस को और पाँच को, तो ये हमारे पास आ जाएगा छियासी हज़ार पैंतालीस, यही हमारी संख्या हो जाएगी। बी पार्ट देखिए, चार गुणा दस की घात पाँच, दस की गुणा दस से कितनी बार करेंगे, पाँच बार, तो हमारे पास संख्या आ जाएगी एक के आगे पाँच जीरो। इसको आप करके देख सकते हैं, एक के आगे पाँच जीरो जमा पाँच गुणा दस की घात तीन है, दस की गुणा दस से तीन बार, तो ये हमारे पास आएगी एक हज़ार, एक के आगे तीन जीरो प्लस तीन गुणा दस की घात दो, दस गुणा दस ये आएगा हमारे पास सौ जमा दो गुणा दस की घात जीरो आएगा एक, किसी भी संख्या की घात जीरो होती है एक, गुणा करेंगे जमा पाँच गुणा हज़ार पाँच हज़ार जमा तीन गुणा सौ तीन सौ जमा दो गुणा एक दो, इसको जोड़ेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा चार लाख पाँच हज़ार तीन सौ दो, ये इसका आंसर हो जाएगा। सी पार्ट है, तीन गुणा दस की घात चार हमारे पास हो जाएगा दस की गुणा दस से चार बार, तो एक के आगे चार जीरो जमा सात गुणा दस की घात दो यानी दस गुणा दस सौ जमा पाँच गुणा दस की घात जीरो एक, इसको हम जोड़ेंगे, पहले गुणा करेंगे, दस हज़ार गुणा तीन तीस हज़ार जमा सात गुणा सौ सात सौ जमा पाँच गुणा एक पाँच, इसको जोड़ेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा तीस हज़ार सात सौ पाँच।
यही हमारा उत्तर होगा। डी पार्ट है नौ गुणा दस की घात पाँच, दस की घात पाँच हो जाएगा दस की गुणा दस से पाँच बार, तो एक के आगे पाँच जीरो जमा दो गुणा दस की घात दो, दस गुणा दस सौ जमा तीन गुणा दस की घात एक हो जाएगा दस। हल करेंगे इसको, ये हमारे पास है एक लाख गुणा नौ, नौ लाख जमा दो गुणा सौ, दो सौ जमा तीन गुणा दस, तीस। इसको जोड़ेंगे, ये हमारे पास आ जाएगा नौ लाख दो सौ तीस। प्रश्न संख्या तीन है, निम्नलिखित संख्याओं को मानक रूप में लिखिए। तो यहाँ पर बच्चों हमने संख्याओं को मानक रूप में लिखना है। मानक रूप क्या होता है? किसी भी संख्या को एक और दस के बीच की किसी भी दशमलव संख्या के रूप में तथा दस की घात के गुणनफल के रूप में लिखना ही क्या कहलाएगा? मानक रूप। फर्स्ट पार्ट में हमें इस संख्या को मानक रूप में लिखना है। तो सबसे पहले हम लेंगे पाँच को, क्योंकि इसके अंदर पाँच है, तो पाँच एक और दस के बीच की संख्या है। फिर गुणा दस की घात के रूप में, तो दस की घात यहाँ पर कितनी हो जाएंगी? जितनी यहाँ पर पाँच के बाद अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो दस की घात सात। किसी भी संख्या को एक और दस के बीच की दशमलव संख्या और दस की घात के गुणनफल के रूप में लिखना ही मानक रूप कहलाता है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड पार्ट है, यहाँ पर हम लिखेंगे पहले सात, सात हमारे पास जो संख्या है वो एक और दस के बीच की है, गुणा फिर है दस की घात के रूप में, तो यहाँ पर लिखेंगे हम, हमारे पास सात के बाद अंक हैं एक दो तीन चार पाँच छः, तो दस की घात छः, छः जीरो दस की घात हो जाएगा छः, यही हमारा आंसर होगा। तीसरे पार्ट में बच्चों हमारे पास यहाँ पर एक संख्या नहीं है, यहाँ पर क्या है, तीन के बाद एक आठ छः पाँच अठारह पैंसठ और लिखा हुआ है। हमें यहाँ पर जो दशमलव लगाना है वो एक अंक के बाद लगाना है। क्यों? क्योंकि हमें जो संख्या लिखनी है शुरू में वो एक और दस के बीच की होनी चाहिए। तो यहाँ पर तीन के बाद हम दशमलव लगाएंगे और फिर आगे हमारे पास है एक दो तीन चार, चार अंक हैं, तो एक आठ छः पाँच ये लिखेंगे। फिर गुणा, अब लिखेंगे बाकी को घातांक के रूप में दस की घात नौ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने दशमलव लगाया है तीन के बाद, तो दशमलव के बाद जितने अंक हैं उतनी ही दस की घात हो जाएगी।
और दशमलव के बाद जितने भी अंक हैं जीरो के अलावा वो सब हमें लिखने पड़ेंगे इस पहली संख्या में। और ये संख्या हमारे पास जो है वो एक और दस के बीच की ही है, क्योंकि तीन दशमलव के बाद कितनी भी बड़ी संख्या लिखो ये तीन चार से क्या आएगी, छोटी ही आएगी। चौथा पार्ट है, यहाँ पर हमें दशमलव लगाना है तीन के बाद, क्योंकि अगर हम तीन उनतालीस के बाद लगाएंगे तो हमारे पास संख्या एक और दस से क्या हो जाएगी, बड़ी। हमें संख्या रखनी है एक और दस से के बीच की, तो यहाँ पर हो जाएगा तीन दशमलव। अब आगे हमारे पास अंक हैं एक दो तीन चार पाँच, तो दस की घात क्या हो जाएगी, पाँच। और साथ में अंक जो तीन के बाद वो सब लिखेंगे यहाँ पर नौ जीरो आठ सात आठ गुणा दस की घात पाँच। क्यों? क्योंकि दशमलव लगाया मैंने तीन के बाद, तो दशमलव के बाद हमारे पास अंक बच गए एक दो तीन चार पाँच, दस की घात पाँच, ये इसका आंसर हो जाएगा। पांचवें पार्ट में बच्चों पहले से दशमलव लगा हुआ है, तो हमें इसको मानक रूप में लिखना है। तो क्या करेंगे हम इसके अंदर, इस दशमलव को हम इधर लेके आएंगे तीन के बाद। क्यों? क्योंकि हमें संख्या जो लिखनी है दस की घात के अलावा जो भी संख्या हमारे पास है वो सब संख्या क्या होनी चाहिए, एक और दस के बीच की। अभी ये संख्याएं बहुत बड़ी है, उनतालीस हज़ार सतासी है ये, हमें इसको लिखना है एक और दस के बीच में, तो हमें दशमलव लगाना पड़ेगा तीन के बाद। हम यहाँ पर लगाएंगे दशमलव और फिर आगे जो अंक है वो लिख देंगे नौ जीरो आठ सात आठ। अब ये जो संख्या हमारे पास ये एक और दस के बीच की है, गुणा अब लिखना हमें दस की घात के रूप में। तो यहाँ पर बच्चों हमने दशमलव को सरकाया है चार अंक, दस की घात हो जाएगी चार, ये इसका आंसर हो जाएगा। जितना आपने दशमलव को सरकाया है उतनी ही दस की घात लिख देंगे। छठे पार्ट में है, यहाँ पर भी दशमलव पहले से लगा हुआ है, तो दशमलव को सरका के हम ले जाएंगे यहाँ तीन के बाद ऐसी जगह पर कि जो संख्या हमारे पास आए वो हो जाए एक और दस के बीच की। तो हम दशमलव को लिखेंगे तीन के बाद, तीन दशमलव नौ जीरो आठ सात आठ गुणा। अब यहाँ पर हमने दशमलव को सरकाया है तीन अंक, दशमलव पहले यहाँ था, अब आ गए यहाँ पर एक दो तीन अंक सरकाया है, दस की घात हो जाएगी तीन, ये इसका मानक रूप हो जाएगा।